bread से आपने नाश्ता तो कई बार बनाया होगा, लेकिन आज मैं आपको ब्रेड से बहुत ही टेस्टी और दो मिनट में बनने वाली ये रेसिपी बताने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं बहुत ही नए तरीके से ब्रेड की ये रेसिपी जो काफ़ी आपको पसंद आने वाली है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, इसके लिए आपको ब्रेड लेने हैं। ब्रेड कैसे होंगे अब मैं वो बताने वाली हूँ। तो ब्रेड आपको जो भी आप यूज करते हैं ना डेली यूज में, बस वही ले लेना है। सिंपल से होंगे और थोड़े सॉफ्ट रहने चाहिए, अगर सॉफ्ट रहेंगे तो बहुत ही अच्छा सा शेप आता है। उसके बाद आपको लेने हैं लहसुन, तो सात से आठ कलियां मैंने लहसुन की कूट के ले ली है। ये परफेक्ट मैंने दो ब्रेड का इस्तेमाल किया है इसमें। उसके बाद आपको लेने हैं बटर, तो लगभग बटर आपको कितना है, दो चम्मच करीब लेना है। उसके बाद मैंने डाले हैं पिज़्ज़ा वाले हर्ब्स, ये देखिए मसाले होते हैं मिक्स जो पिज़्ज़ा में डलते हैं। और उसके बाद मैंने डाला है इसमें, ये देखिए वो ये भी पिज़्ज़ा के ही मसाले हैं, ऑर्गेनो है। और ये है मेरे पास धनिया पत्ती, अच्छी तरह से बारीक कट्स कर लेना है और उसे डाल देना है। उसके बाद आपको लाल मिर्च हो तो वो डाल देना है, और नहीं है तो लाल और हरे मिर्च मिक्स करके भी डाल सकते हैं। उसके बाद आपको डालना है स्वाद अनुसार नमक और सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। ये ब्रेड में लगेंगे ना तो बहुत ही अच्छा सा फ्लेवर होता है और ये लहसुन का जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा सा स्पाइसनेस से भर देगा और एक ही ब्रेड खाएंगे तो लगेगा कि हाँ कुछ खाए हैं। तो ये देखिए सभी चीज़ों को मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है, बस इसे मिक्स करना है। अब चलिए कैसे इसे बनाना है अब मैं वो जानकारी देने वाली हूँ। तो सबसे पहले आपको ब्रेड लेनी है। ये देखिए फ्रेश ब्रेड है मेरे पास और अभी मैं दो ब्रेड का इस्तेमाल करने वाली हूँ। तो आपको कोने वगैरह कुछ भी नहीं काटना है। और मैंने ब्रेड की बहुत सारी रेसिपी डाल रखी है अपने चैनल में, नाश्ता कैसे बनाएं और बहुत ही अलग-अलग तरीके के, अगर नहीं देखिए तो जाके देखिए। तो ये ब्रेड की रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले आपको कोने पकड़ने हैं और कोने से आपको चाकू या फिर कैंची की मदद से अच्छी तरह से कट्स कर लेना है, पूरा नहीं करना है। ये देखिए आप मैं जितना कर रही हूँ आपको उतना ही करना है। उसके बाद क्या करना है, या आप चाहे तो पहले इसमें अच्छी तरह से आप ये बैटर भी लगा सकते हैं, लेकिन मैंने कट्स करके पहले दिखा दिया है। उसके बाद आपको क्या करना है, बैटर अच्छी तरह से फैला के चारों ओर लगा देना है। इससे क्या हो जाएगा, बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आएगा और ये आपकी जो ब्रेड है बहुत ही टेस्टी बन जाएगी। और ये देखिए अच्छी तरह से मैं मिक्स करके लगा रही हूँ और इस रेसिपी को मैं शॉर्ट रेसिपी भी बना के डाल दूँगी। अगर आपने ये देख लिया है और आपको बनाने का मन है तो शॉर्ट रेसिपी में जाके आप सीख सकते हैं। अब ये देखिए एक ब्रेड को मैंने लगा दिया है। अब ये देखिए दूसरे ब्रेड में भी इसी तरह आपको करना है, जितने बनाना है सब एक ही बार में आप चाहे तो लगा सकते हैं और बहुत ही अच्छा सा आपका लुक भी स्टार्ट हो जाएगा। और उसके बाद आपको लेने हैं कैंची, और कैंची से ये देखिए पहले मैंने लगा दिया है, उसके बाद मैंने दूसरे ब्रेड को इसी तरह अच्छी तरह से काट रही हूँ। बस यही प्रोसेस होता है और इसे बिल्कुल ही फ्लावर शेप में मैं आज बनाने वाली हूँ। और डिफरेंट तरीके के जितने भी शेप वाले नाश्ते हैं, अगर आपने नहीं देखा है मेरे चैनल में तो जाके देख सकते हैं। इससे पहले भी मैंने बहुत सारे डिफरेंट टाइप के नाश्ते बना के रखे हैं अलग-अलग शेप में, जो काफ़ी अच्छे भी दिखते हैं और खाने भी, भी, भी उसका टेस्ट है वो बहुत ही ज़बरदस्त आता है। और ये देखिए अच्छी तरह से कोने पकड़े हैं और कोने को पकड़ के क्या करना है, आपस में इसे आपको जोड़ते जाना है। बस एक एक कोने को पकड़ना है और अच्छी तरह से जोड़ते जाना है। ये देखिए कोई भी दिक्कत नहीं होगी, आराम से ये आपका flower शेप में ये नाश्ता बन के तैयार हो जाएगा। और ये देखिए चारों कोने को क्या करना है, मिक्स करना है। थोड़े से अगर दिक्कत हो रही है तो अच्छी तरह से कट्स करके सेट कर ले। उसके बाद क्या करना है, थोड़े से बेटर है, बेटर को ऊपर लगा देना है और अच्छी तरह से सेट कर लेना है। आराम से ये चिपक जाएंगे। और ये देखिए एक ब्रेड हमारे तैयार हो चुके हैं। अच्छी तरह से आपको तैयार कर लेने हैं। और मैंने टोटल तैयार किए हैं 2 ब्रेड और दोनों ब्रेड को मैंने अच्छी तरह से तैयार कर लिया है। अब इसे कैसे टेस्टी बनाना है अब मैं वो जानकारी देने वाली हूँ। तो ये देखिए पहला ब्रेड है और ये दूसरा ब्रेड है। आप चाहे तो अपने हिसाब से कुछ भी कॉर्न वगैरह, मकाई वगैरह कुछ भी है आपके पास, पीस वगैरह आप लगा सकते हैं। उसके बाद आपको लेने है एक बर्तन और बर्तन को बहुत ही अच्छी तरह से सबसे पहले गर्म करना है। उसके बाद हल्का सा गैस की फ्लेम लो करना है, थोड़ा सा तेल डालना है या फिर आपके पास बटर है तो बटर नहीं डालें, तेल ही डालें। बटर डालेंगे तो बहुत ही जल्दी जलने लगते हैं। उसके बाद मैंने जो पिज़्ज़ा वाले मसाले हैं मैंने उसे डाल दिया। नहीं है आपके पास तो काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं, जीरा का भी पाउडर डाल सकते हैं। और 2 मिनट इसे कवर करके आपको अच्छी तरह से पका लेने हैं। तो तैयार हो जाएगी गार्लिक ब्रेड की।